नेचुरली ये वक्त लेने का मतलब ही यही है कि हम ऑफ कैमरा एक दूसरे को थोड़ा जाने समझें और थोड़ा वक्त मुझे लगता है कि हमें एक दूसरे को देना चाहिए। आप बोलो।
अभी रतन ने मेरा ध्यान रखते हुए वक्त दिया है, क्योंकि थोड़े से हमारे इश्यूज थे, इश्यूज नहीं कि मूवमेंट को लेके लोकेशन का डिफरेंस है, वो मेरे को सॉर्ट आउट करना है, तो रतन ने मुझे थोड़ा सा टाइम दिया है और वो मुझे और अच्छे से जानना चाहती हैं।
कितने साल का टाइम दिया है वैसे रतन ने आपको?
जल्दी से जल्दी हो जाए, वो जल्दी तो नहीं डिफाइन कर पा रहे।
कितनी जल्दी? 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 1.5 साल?
नहीं, मैंने ऐसा कोई समय निर्धारित नहीं किया है और नेचुरली हम लोग कैमरे पे अब तक जीते आए हैं। जो भी हो रहा था सब कुछ कैमरे पर हो रहा था। बहुत ख़ास सी दुनिया बनाई गई थी जिसमें मैं राजकुमारी फील करती थी और नेचुरली लड़के भी अपने आप को राजकुमार से कम फील नहीं करते थे। तो ख़ास जो दुनिया बनाई गई थी उस दुनिया से निकल कर हम आम दुनिया में जाना चाहते हैं और वहाँ पे देखना चाहते हैं एक दूसरे को कि हम आम ज़िंदगी में भी क्या एक दूसरे को उतना ही अंडरस्टैंड करते हैं, हम किस ढंग से रिएक्ट करते हैं एक दूसरे को। क्योंकि हमने जब एक दूसरे से बात किया इस पूरे स्वयंवर के दौरान तो हमें ऐसा लगा कि हम एक दूसरे के हर सिचुएशन को अग्री करते हैं कि ठीक है प्रॉब्लम भी आएगी तो ठीक है ये प्रॉब्लम नहीं है, सॉल्व हो जाएगा। सब कुछ बहुत ही स्मूथ सा जा रहा था। लेकिन सच ये है कि आम जिंदगी में मैं देखना चाहती हूँ, ये भी जानना चाहते हैं कि क्या हम लोग वैसे ही रिएक्ट करते हैं जैसा अब तक इस खास सी दुनिया में हम रिएक्ट करते रहे हैं।
क्या आप लोग साथ रहेंगे इस पीरियड में?
हम लोग एंगेजमेंट किए हैं, लिव इन रिलेशनशिप में नहीं जा रहे हैं।
तो परिवार वालों की सहमति है इस कार्यक्रम में आपकी?
अभी भी ये सवाल है तो मुझे लगता है कि इस सवाल का कोई जवाब मैं नहीं दे सकती, क्योंकि पूरी दुनिया के सामने हम दोनों के ही परिवार यहाँ पे शामिल थे और उन लोगों के सपोर्ट की वजह से ही हम लोग यहाँ पर अभी ऐसे खुश बैठे हुए हैं।
रतन, आपको अभिनव में सबसे ज्यादा खास बात क्या लगी जो आपने उनको चुना?
देखिए, किसी एक खास बात की वजह से मुझे नहीं लगता कि किसी इंसान को आप चुन लेते हैं। बचपन से ही मैंने जो सपना देखा था वो यही था कि एक ऐसा इंसान जो कि बहुत ही सपोर्टिव होगा, इंडिपेंडेंट होगा, केयरिंग होगा, लंबा भी मैंने कहा था बाय the way, और मुझे संभालने वाला होगा जो मुझे समझेगा। काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें थी जो तस्वीर बना रखी थी उसके कहीं ना कहीं आसपास मुझे दिखते हैं अभिनव, इसलिए अभिनव को चुना।
इसका
अभिनव,
अभिनव आप नहीं बोल रहे हैं, लेकिन
मतलब है अभिनव ही आपके ड्रीम बॉय थे, जो आपने बचपन से ड्रीम देखी थी, अभिनव ही आपके ड्रीम बॉय।
देखिए, कुछ भी परफेक्ट वैसा नहीं होता। ऐसा आप लड़की हैं इसलिए आपको भी सजेशन दूंगी कि बिल्कुल मिलाकर मत चलिएगा, बहुत मुश्किल होगी। मैं हमेशा कह रही हूँ कि आसपास नेचुरली जो आप सोच कर चलते हैं उसमें से 32 के 32 गुण नहीं मिल जाते।
रतन, आपसे और दोनों से एक सवाल पूछना चाहेंगे कि शादी क्यों नहीं, सिर्फ एंगेजमेंट क्यों?
अभिनव आप सहमत हैं?
उसके पीछे दो बहुत बड़ा रीज़न है। एक रीज़न है वो ये कि ये ख़ास दुनिया है, रियल लाइफ है, रियल लाइफ में हम कदम रखना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि एक दूसरे को अब रियल लाइफ में भी जाने, समझे, मौका दें।
दूसरी बात जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो है मेरी कुंडली। कुंडली के अगेंस्ट मैं जा रही हूँ। अभिनव मांगलिक हैं और मैं मांगलिक नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं कुंडली की वजह से अपनी पसंद को नापसंदगी में तब्दील नहीं कर सकती थी। मुझे ये जानते हुए भी अभिनव ही पसंद आए हैं और मुझे लगता है कि अगर मैं कुछ वक्त और दूंगी, और नेचुरली किसी भी चीज़ का उपाय होता है, उसके लिए थोड़ा वक्त चाहिए हमें, और शायद वो समय थोड़ा और बीते और कुछ अनुकूल स्थितियां आ जाएं, तो मैं चाहूँगी कि मैं किसी शक की वजह से और किसी अंदर से एक कुंडली को, क्योंकि मैं बहुत मानती आ रही हूँ, तो मैं नहीं चाहती कि उस लेकिन या बट की वजह से मैं आगे ज़िंदगी में बढ़ूँ।
अच्छा
क्या लगता है आपको ये रिश्ता शादी में तब्दील होगा किसी स्टेज पे जाके या बीच में ही टूट जाएगा, क्या है?
सब्र का शुभ शुभ बोलिए आज के दिन, मैं चाहूँगी कि प्लीज़ शुभ शुभ बोलिए। और सब्र का फल मीठा होता है। मुझे लगता है कि जो भी होगा बहुत अच्छा होगा और हम पॉजिटिव हैं।
हमारी सारी
डिसीजन
अभिनव, आप नहीं बोल रहे थे लेकिन कहीं ना कहीं सपने आपने भी
दुआएं आप लोगों के साथ है, लेकिन एंगेजमेंट।
एक साथ आप लोग बोल रहे हैं, कुछ समझ
सजाए होंगे अपनी दुल्हन के लिए।
रतन, डिसीजन चेंज होने की कितनी संभावना है?
नहीं आ रहा। देखिए, जिंदगी में डिसीजन चेंज होने की संभावना अगर आप अब पूछेंगे, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आगे आपके साथ क्या होने वाला है, आपको पता है?
नहीं, ये तो एक ऐसा सोचा समझा कदम था जहां आपने ये किया था कि भाई हम एंगेजमेंट करेंगे और शादी भी शायद होगी, लेकिन अब आप इतना पीरियड दे रहे हैं।
एंगेजमेंट तभी होती है जब शादी का इरादा हो, इंटेंशन शादी का है तभी ये एंगेजमेंट हुई है, दोस्ती का इरादा नहीं है, वरना ये फ्रेंडशिप बैंड बांधा जा रहा होता।
अभिनव, आपने भी कुछ सोचा होगा अपनी दुल्हन के लिए, तो क्या आप वो सारी चीजें रतन में पा रहे हैं?
मैंने ऐसे कोई दुल्हन की पिक्चर नहीं बनाई थी, मैं हमेशा एक पार्टनर की पिक्चर बनाता हूँ जिसके साथ टाइम स्पेंड करने में मज़ा आए। और रतन में वो सारी खूबियाँ हैं। वो बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्टेनियस है, विटी है और फैमिली लाइफ एंजॉय करना चाहती है। मैं इससे ज़्यादा किसी लड़की में कुछ नहीं देखता। एक गुड लुकिंग लड़की जिसके साथ टाइम स्पेंड करने में मज़ा आए, वही मेरी रिक्वायरमेंट है।
आज उन दर्शकों को आज बहुत झटका लगेगा जो ये इंतजार करें कि आज आप मतलब शादी कर लेंगी।
ओके, राखी और इलेश ने
बहुत लोग जो भी,
<laughs> बिल्कुल झटका नहीं लगेगा। मुझे लगता है कि आप लोग कुछ ज़्यादा झटका खा रहे हैं। मेरी ऑडियंस झटका नहीं खाएगी क्योंकि वो जानती है कि जिंदगी, वो आजकल जमाना गया चट मंगनी पट ब्याह, पट से गड़बड़ भी हो जाता है लाइफ में।
लेकिन
तो कहते हैं कि हमेशा सोच समझ कर लाइफ में चलना चाहिए, तभी समझदारी से आगे लाइफ चलती है। तो मैं बिलीव नहीं करती चट मंगनी पट ब्याह, मेरा एक लाइन एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है, चट मंगनी पट ब्याह, तो पट से कुछ भी हो सकता है। सो टेक your time. और मुझे लगा कि ये सही है डिसीजन। और शादी नेचुरली हम करने जा रहे हैं। आज आप सब आजू बाजू बैठे हैं, सब हमारे सवाल और जवाब, धोखा और शिकायत और ये शिकवा शिकायत सारी बातें कर रहे हैं। कल को कोई नहीं आने वाला है, जीवन हम दोनों जिएंगे। इसलिए मैं सच बता रही हूँ, बिना किसी का परवाह किए हम लोग ये डिसीजन ले रहे हैं। सिर्फ मैं, अभिनव और हमारी फैमिली, ये अगर खुश हैं तो मुझे लगता है कि हमें और सोचने की जरूरत नहीं। और हाँ, मैं कॉन्फिडेंस के साथ 100 नहीं 200% कॉन्फिडेंस के साथ कह रही हूँ कि मेरी जनता, मेरी ऑडियंस जिन्होंने मुझे बनाया है, वो बिल्कुल मुझसे नाराज नहीं है। उनको जरा भी नहीं लग रहा होगा कि मैंने धोखा दिया है।
उनको लग रहा होगा कि मैंने बिल्कुल सही कदम लिया है और मैं जानती हूँ ये सच है।
रतन, ये अटकलें भी लगाई जा रही थी कि आप अभिनव को पहले से जानती थी, स्वयंवर के पहले से ही, और इतने दिनों तक यही हो रहा था कि अभिनव ही चुना जाएगा।
बाद आप लोग किसी रियलिटी शो का हिस्सा बनेंगे साथ में, राखी ने भी पति पति और वो।
हाँ, जैसे राखी और इलेश ने पति पत्नी और वो चुना था और वहीं पे जाके उनको पता लगा था कि कंपैटिबिलिटी शायद थोड़ी सी कम है। कोई रियलिटी शो में देखेंगे आपको दोनों को?
सच ये है कि कुछ पल, अभी कुछ घंटे बीते हैं, अब इस बीच में हम लोगों ने ये डिस्कशन तो किया नहीं है कि हमें आगे क्या करना चाहिए। उसके लिए डिस्कशन करनी होती है, उसके लिए आगे की जिंदगी डिस्कस। अब ये जॉब कर रहे होंगे, मैं कहूँगी सुनो जी हमें तो रियलिटी शो करना ही है, और वहीं से सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। नेचुरली आगे देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता है। यहाँ कुछ घंटे में या कुछ मिनट में हमने पूरी जिंदगी नहीं डिसाइड कर ली है। ये तो अभी सफर शुरू हुआ है, शो स्वयंवर खत्म हुआ है, शो खत्म हुआ है। आप 8 बजे हम लोगों को नहीं देख पाएंगे, लेकिन रियल लाइफ है वो अभी शुरू हो रही है।
ओके अभिनव, आपने कहा था कि जब तक कोई बहुत अच्छी ओपनिंग नहीं होती आप मुंबई में शिफ्ट नहीं होंगे, अभी भी आपका वही काम।
यार अभी हम निकालना नहीं चाह रहे, सच ये है कि ये रियल पहनावा, अभी मैं इसको तुरंत निकालूं
रिटर्न
या
अच्छा, सिर्फ दिखा दीजिए इस तरह से, दोनों हाथ साथ में रखिए और दिखा दीजिए।
या
हाँ, क्लोज विजुअल्स ले लीजिए।
तो नाखून दिखाए।
थोड़ा सा गाना तो गा दो आप, तो गाना गा दो इनके लिए।
बता दूं। अभिनव के नाखून देखिए टेंशन में है।
ऐसे ऐसे दिखा दो थोड़ा सा, ऐसे ऊपर कर दीजिए। हाँ, थोड़ा नजदीक।
अब शो नहीं चल रहा, अब आपकी हम नहीं सुनेंगे नजदीक हाथ और दूर हाथ, अब हमें जीने दो।
रतन, अब आप Committed हो गई है, काफी लड़कों का दिल टूट गया होगा, उनको क्या कहना चाहेंगे?
Thank you. नहीं नहीं, मैंने किसी का दिल नहीं तोड़ा है। और हाँ, ये अच्छी है, मुझे अच्छा लग रहा है कि अब मैं खुलकर किसी एक के ऊपर हक जता सकती हूँ।
ओके, अगला
और क्या
मुझे अच्छा लग रहा है।
किसका देखना चाहेंगी
क्या प्लानिंग है?
सॉरी,
अगला सीजन दोनों बैठ के किसका देखना चाहेंगे, किसका स्वयंवर देखना चाहेंगे दोनों साथ बैठ के अगला सीजन?
वो कोई भी इंसान हो, सच में मैं उनको अभी से ही बधाई देना चाहूँगी क्योंकि ये सच में बहुत ही ख़ास और बड़ी बात है, और उनको ऑल the best भी कहना चाहूँगी। ये मीडिया, ये लोग जितना भी कहें कि ये बड़ा ही ईजी है, ये ईजी सच में नहीं है। आप कितने भी बोल्ड हैं, आप कितने भी मिडिल क्लास फैमिली से हैं, आप बहुत खास हैं, आप बहुत कुछ भी बहुत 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 लगा लीजिए, लेकिन स्वयंवर सच में बहुत स्पेशल है, ख़ास है, और सफ़र जो इसका है वो उतार चढ़ाव से भरा हुआ है, जिसको इंजॉय करना चाहिए लाइफ में, और मैंने बहुत इंजॉय किया है।
Okay,
Abhinav लास्टली रतन ने आपके
रतन, कल की क्या प्लानिंग है? चाहेंगे कल की क्या प्लानिंग है
सॉरी।
बहुत सारे टेस्ट लिए थे, लेकिन एक टेस्ट हम आपका लेना चाहेंगे।
आज ही के?
रतन के लिए कुछ गुनगुना दीजिए आज लास्ट।
और आप हटो प्लीज, शैडो आ रहा है उनके ऊपर। मैम प्लीज, उनका शैडो आ रहा था, आप तो हटिए पीछे साइड से।
मैं अपने वायर के लिए।